Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, कई अपने सब्सक्राइबर मुझसे व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ रहे हैं कि सोहेल भाई IEX में क्या होगा, क्या सेलिंग कंटिन्यू होने वाला है या बाइंग जाने वाला है। दोस्तों, मैं आज जो एनालिसिस दे रहा हूँ, ये एनालिसिस में आपको यही मालूम चलने वाला है कि स्टॉक में सेलिंग जाने वाला है, स्टॉक में फ्रेश बाइंग के लेवल्स मिलेंगे पर काफ़ी नीचे। और दूसरा, आज मैं EMA, वो भी हमारा 25, और दूसरा हमारा RSI, दो भी ऑसिलेटर है, ये दोनों को यूज़ करके आपको एनालिसिस देने वाला हूँ कि कैसे हम लोग इसके अंदर आगे के लेवल्स देखेंगे। दोस्तों, मैं स्टार्ट करता हूँ RSI से। RSI यहाँ पे 60 RSI है, उसके साथ साथ अगर यहाँ पे देखोगे तो 42 RSI है। इसका मतलब स्टॉक अभी डिप्रिसिएट नहीं हुआ है, पर अगर स्टॉक यहाँ पे 40 RSI लग गया तो ये जो ऊपर का प्राइस है ये कम्प्लीटली डिप्रिसिएट हो जाएगा। होने के बाद स्टॉक के अंदर जो नया ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे देते हुए 25 EMA से मल्टीपल टाइम जो यहाँ पे रिजेक्ट हो रहा है, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, स्टॉक सेलिंग जाते हुए ये रिजेक्शन पे स्टॉक क्या करेगा, प्रीवियस ब्रेकडाउन का जो ब्रेकआउट बनाया स्टॉक या तो इस प्राइस इस प्राइस पॉइंट के पास तो आएगा बाइंग देने के लिए, वरना स्टॉक के अंदर रिसेंट ब्रेकडाउन लेवल जो यहाँ पे है जिसका ब्रेकआउट स्टॉक यहाँ पे पकड़ा 168 पे, या तो ये जगह पे से ये जगह पे तो फ्रेश बाइंग होगा, या तो ये जगह पे से ये जगह पे तो स्टॉक में फ्रेश बाइंग होगा। पर अभी के लिए स्टॉक सेलिंग में है, फ्रेश बाइंग यहाँ पे नहीं होगा। एंड स्टॉक में RSI में अगर RSI 40 टच कर गया, समझना कि स्टॉक का हाई प्राइस वैल्यू जो ऊपर के तरफ है ये स्टॉक में हो रहा है डिप्रिसिएट, और स्टॉक के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा मूवमेंट अगर हम लोग देख रहे हैं तो स्टॉक में मूवमेंट क्या बनेगा, सेलिंग का मूवमेंट ही बनेगा दोस्तों। और दूसरा, स्टॉक में यहाँ पे जो ब्रेकडाउन लेवल है, इस ब्रेकडाउन लेवल के अकॉर्डिंग स्टॉक यहाँ पे लेवल बना रहा है, तो स्टॉक में नो विक कैंडल का यहाँ पे एक ब्रेकआउट सपोर्ट है, उसके ऊपर ही यहाँ पे रिजेक्ट हो रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल है कि स्टॉक के अंदर यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन है। क्या है, नो ट्रेडिंग जोन है। इसका मतलब स्टॉक के अंदर अभी के लिए एट प्रेजेंट ये पॉइंट पे हम लोगों को काम करना नहीं है। या तो स्टॉक हम लोगों को ब्रेकआउट दे, जो ब्रेकआउट यहाँ ऊपर के तरफ देखने को मिलेगा, या तो स्टॉक ब्रेकडाउन दे जिसका फ्रेश बाइंग लेवल यहाँ या तो यहाँ या तो यहाँ कहीं पर भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा स्टॉक के अंदर अभी के लिए एंट्री मेरे हिसाब से कहीं पर भी नहीं है। अगर एंट्री भी है तो एंट्री यहाँ 186, 168 के इन बिटवीन बनेगी। अगर इसके नीचे बाइंग बनेगी तो स्टॉक के अंदर जो यहाँ पे प्रीवियस सप्लाई है, दिख रहा है प्रीवियस ब्रेकडाउन का, ब्रेकआउट का, प्रीवियस ब्रेकडाउन का, यहाँ पे ब्रेकआउट का जो सप्लाई है, स्टॉक में अगर बाइंग बनेगी तो ये सप्लाई पे जो अच्छा तरीके से ये मूवमेंट दिया, इस जगह के नीचे एवरेज बनेगी दोस्तों, ठीक है। एंट्री अगर यहाँ पे होगी तो एवरेज बनेगी, टाइम बनेगा, हम लोगों को 22 से 25% हम लोगों का 2 से 3 महीने में निकल जाएगा। पर एक गलत एंट्री आपके पूरे 6 महीने से लेके 1 साल तक का स्टॉक का होल्डिंग लगा के आपका पेशेंस को टेस्ट कर सकती है। तो मैं सजेस्ट करूँगा अभी के लिए अवॉइड करो। अगर आप एंट्री भी लिए हुए हो तो एवरेज के लिए वेट करो, जब तक एवरेज मैं नहीं बताऊंगा, एंट्री मैं नहीं बताऊंगा, आपको करना नहीं है दोस्तों। यही था मेरा लेटेस्ट अपडेट IEX पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.